बड़ी खबर आ रही है बिहार के भागलपूर से वो आपको बता दे नाव पलटने से बड़ा हादसा हुआ है भागलपूर में नाव पर करीब 150 से जादा लोग सवार थे सिर्फ 30 लोगों को सही सलामत बाहर निकाला गया है बाकी लोग अभी भी लापता है रेस्क्यू ओप कुछ भी पता नहीं चला है NDRF की टीम मौके पर मौझूद है रेस्क्यू ओपरेशन लगातार किया जा रहा है बहुत बड़ा हादसा हुआ है बिहार के भागलपूर में गंगा नदी में यात्रियों से भरी नाव पलट गई है फिलाल बताया जा रहा है कि 100 से जादा ऐसे लोग है जो की लापता है जादा अपडेट के साथ हमारे समदता रुपेश हमारे साथ जुड़ गए रुपेश क्या जानकार ये बेहत बड़ा हादसा कितने लोगों की मौत की गुंजाईश बचते हैं इस पूरे हादसे में अभी तक कई लोग लापता है कि बिल्कुल आशंका ये दर्जी जा रही है वहां पर हाला कि STRA की टीम पहुंच गई है नौगती स्टीम वहां पर पहुंच गए हैं लेकिं 50 से 70 लोग वहां पर लापता है उनके परिजन वहां वधावासी का आलम है चारो तरफ और किनारे पर ही वो नाव डूबा कि अधिया था उस पे और बड़ी संख्या में हाला कि CHAMTA 50 से 60 ही होती है उस नाव पे और लंबब बेड़ वके आज पास लोग उस पर सवार हो गये लिहाजा नाव वहां पर पलट गई और उसमें से कुछ लोग इनको तैरना आता है वो लोग तैर कर पाह रहे हैं क्या कु कि अधियर चुका है निशीत रूप से उनके साथ कोई बड़ा हाथा हुआ है अलाकि अभी तक कोई शोव नहीं निकाला जा रहे हैं लेकिन यह आशंका है कि बड़ी संख्या में लोग वहां अधर बना रखेगा रुपेश अपडेट हम तक पहुंचाते रहेगा बहुत धन्यवाद पूरी जानकारी देने के लिए तो बेहत दुरभागे पूर्ण यह पूरा हाथसा है डेड़ सो लोग सवार थे इस नाव में नाव पलट गई है पचास लोग ला पता हैं आशंकेत है लोग की कहीं उनके साथ कुछ बुरा ना हुआ और होनी ना हुई हो एंड